वाइनिल एसिटिलीन का iupac नाम लिखेंगे तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, यहाँ पे सर्वप्रथम मैं इसका स्ट्रक्चर बनाता हूँ। देखिए कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है, चार बॉन्ड बनाता है, वन टू थ्री और ये फोर, वन टू थ्री ये four, one two three four, one two three और ये फोर। अब देखिए हम iupac नाम लिखने के लिए अपना पहला स्टेप क्या करते हैं, पेरेंट चैन का सेलेक्ट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना पेरेंट चैन को सिलेक्ट किया, ये आपका पेरेंट चैन है। अब देखिए यहाँ आपका ट्रिपल बॉन्ड है और डबल बॉन्ड है, तो हम नंबरिंग देखिए करते हैं। सेकंड स्टेप क्या होता है, हमें नंबरिंग करना होता है। नंबरिंग देखिए किस साइड से करना उसको ध्यान से समझना। वन टू थ्री फोर। हमारे दोस्तों खूब सारे iupac नाम लिखने के वीडियो आए हुए हैं, तो उन्हें हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर देखिए। मैं हूं सुरेंद्र खिलेरी। देखिए इस साइड से नंबरिंग की है तो आपका ट्रिपल बॉन्ड को क्या नंबर मिला है, वन, ठीक है, और डबल बॉन्ड को क्या नंबर मिला है, थ्री, ठीक है। इस साइड से यदि नंबरिंग करता हूं तो one two three four. Double bond को कौन सा नंबर मिला है, वन। ट्रिपल बॉन्ड को कौन सा नंबर मिला है, थ्री। अब देखिए डबल बॉन्ड के लिए हम अपना क्या सफिक्स यूज़ करते हैं, E N E. Triple bond के लिए हम क्या सफिक्स यूज़ करते हैं, Y N E. A B C D में पहले कौन आता है, ई पहले आता है। जब ऐसी सिचुएशन हो ना, एक तरफ से चलते हैं तो इसको एक नंबर मिल रहा है, दूसरी तरफ से चल रहे हैं तो डबल बॉन्ड को एक नंबर मिल रहा है, तो फिर हम किसको ध्यान में रखते हैं, इसके बाद यदि ऐसा कन्फ्यूजन क्रिएट हो तो ए बी सी डी को ध्यान रखते हैं। ए बी सी डी में पहले कौन आता है, ई पहले आता है, वाई बाद में पहले आता है, तो मतलब हम ध्यान क्या रखेंगे, अपना डबल बॉन्ड को कम से कम नंबर मिले। तो यहाँ इस साइड से चलें तो आपका कौन सा नंबर मिला, तीन नंबर मिला, जबकि इस साइड से चला तो कौन सा एक नंबर मिला, तो यह नहीं लेंगे हम, कौन सा लेंगे, यह लेंगे। तो आपका नंबरिंग कौन सा सही है, ये वाला नंबरिंग सही है, ठीक है। यह तो नंबरिंग समझा दी, देखिए इसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लग गया। अब यहाँ पे कितने कार्बन है, चार कार्बन है। चार कार्बन को क्या कहते हैं दोस्तों, ब्यूट कहते हैं। ये लिस्ट याद कर लो। उसके बाद आपका डबल बॉन्ड कहाँ पे जुड़ा हुआ है, एक नंबर पे। डबल बॉन्ड के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, अपना इन यूज़ करते हैं। लेकिन जब ये आपका ट्रिपल बॉन्ड साथ आता है इसका ई गायब हो जाता है, केवल क्या आता है, ई एन। ये कौन से पे आ रहा है दोस्तों, तीन नंबर पे आ रहा है। ये नंबरिंग लेके चल रहे हैं, ठीक है। इसमें आपका पूरा का पूरा है जैसा वैसा का वैसा आएगा।
But one ene three yne, ठीक है। ये इसका दोस्तों आपका प्रेफर्ड iupac name कहलाता है, यानी मोस्टली जो यूज होता है वो है। इसका देखिए अदर नाम ये भी बनता है, इसके अदर नेम की बात करूँ तो यदि आपको कहीं ऐसा लिखा हुआ दिखाई दे तो वो कंफ्यूज मत होइए, वो इसकी का नाम होगा। यहाँ पे हम इसको कहते हैं ब्यूटी नाइन, ये भी कहते हैं, और इसको हम ये भी लिखते हैं, देखो थ्री ब्यूटीन। जब हम ट्रिपल बॉन्ड को महत्व देते हैं, यानी जब ये वाली नंबरिंग हम ले, इसको थ्री नंबर मिलेगा, ट्रिपल बॉन्ड को एक नंबर मिलेगा, ठीक है। देखिए इसमें मैंने ई को नहीं हटाया, मतलब यहाँ पे आपका इस तरीके से लिखते हैं, इसका नंबर पहले लिख के लिखते हैं तो इस ई को हम नहीं हटाते। लेकिन दोस्तों ये इसके किस में आते हैं, अदर नेम में आते हैं। इसका सही सिस्टमेटिक नेम क्या है, ये है, ये बात आप इस समझिए, ठीक है। ये तो मैंने आपको जानकारी के लिए बताया। और हमारा सोर्स क्या है दोस्तों, विकीपीडिया सोर्स है। विकीपीडिया में जाके आप देखेंगे तो इसके ये सारे आपके नाम मिल जाएंगे, मैंने आपको एक्सप्लेन किया है।